हेलो दोस्तों, मैं हूं Gaurav एंड पिछले वीडियो में अपन ने ये एक provisioner लिखा था, राइट। ये एक provisioner ऐड किया था इंस्टेंस के अंदर। आप क्या कर, अपन ने लास्ट टाइम पे क्या किया था, ये आपने सोर्स फाइल थी आपकी, राइट, एंड ये डेस्टिनेशन फाइल आपने ऐसे किया था। बट इस सेम इस चीज़ को आप एक दूसरे तरीके से भी यूज़ कर सकते हो। दूसरे तरीके से कैसे यूज़ कर सकते हो, मैं पूरा का पूरा कोड कॉपी पेस्ट कर देता हूँ एंड सोर्स की जगह आप लिख सकते हो कंटेंट, कंटेंट, ठीक है। एंड कंटेंट देखो आप यहाँ पे ये कंटेंट करके है एंड मैं यहाँ पे लिख देता हूँ this is test content, right. And readme dot M D का नाम दे देता हूँ मैं कंटेंट डॉट एम डी, ठीक है। तो अब सिंपली क्या होगा, अब देखो पहली चीज़ तो ये कि आप एक इंस्टेंस के अंदर मल्टीपल प्रोविजनर्स दे सकते हो, जैसा कि अपन ने यहाँ पे दिया। अब बात आती है कि Gaurav अभी ये जो प्रोविजनर्स हैं जो आपने यहाँ पे एक के बाद में एक दिए हैं, तो ये रनिंग की सीक्वेंस में होंगे, पैरेलली चलेंगे, वन बाय वन चलेंगे, राइट, या फिर अल्फ़ाबेटिकली या न्यूमेरिकली किसी एक अलग, अलग ही ऑर्डर में चलेंगे। तो उसका आंसर ये है कि दोस्तों ये उस ऑर्डर में चलेंगे जिस ऑर्डर में ये ऑलरेडी लिखे हुए हैं। क्लियर? तो सबसे पहले ये वाला provisioner चलेगा, उसके बाद में ये वाला provisioner चलेगा। अभी एक चीज़ और जिसके लिए मैंने ये वीडियो स्पेशली बनाया, नहीं तो मैं नहीं बनाता, राइट। ये चीज़ देखो आप यहाँ पे, ये कनेक्शन वाला, राइट। तो कनेक्शन वाला जो ब्लॉक है आप दोनों जगह रिपीट हो रहा है, तो इसको यहाँ से उठा लीजिए, कंट्रोल एक्स किया मैंने, उसको आप इस जगह पे डाल दीजिए, ठीक है। अभी ये क्या हो गया, ये हो गया एक ग्लोबल, समझ में आ रहा है आपको। जितने भी provisioner रहेंगे उनको बाय डिफ़ॉल्ट ये वाला कनेक्शन ब्लॉक अटैच हो जाएगा। बट अगर आपको किसी provisioner को एक स्पेसिफिक डालना है तो आप सेम वैसे डाल सकते हो जैसा अपन ने पहले डाला था, ठीक है। तो आप ऐसे ये कोड लिख सकते हो। अब होगा क्या, पहले ये provisioner चलेगा, ये provisioner क्या करेगा, readme dot M D file को इस लोकेशन पे डालेगा और सेकंड टाइम पे ये कर, सेकंड टाइम पे वो आपके जो रिमोट मशीन है उसके अंदर एक फाइल बनाएगा और उस फाइल के अंदर वो ये कंटेंट ऐड कर देगा। क्लियर? चलिए करके देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो मैं terraform डिस्ट्रॉय कमांड चलाता हूँ एंड फिर मैं वापस अप्लाई, अप्लाई कमांड चलाता हूँ। एंड दोस्तों अगर आपने नोटिस किया हो कि जब भी आपके provisioner सक्सेसफुल चलते हैं तो वो आपके रिसोर्स को टेंट मार्क नहीं करते हैं। क्लियर? चलिए अब चलाते हैं अपन terraform अप्लाई कमांड। तो दोस्तों आपको मेरी ये सीरीज़ कैसी लग रही है प्लीज़ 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 मुझे कमेंट करके बताते रहना, राइट। मुझे बार बार हर किसी वीडियो में ये चीज़ बोलना नहीं आती है कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करो, शेयर करो, बट यस अगर सीरीज़ अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना एंड कमेंट भी कर देना, मुझे बता देना कि यार हाँ Gaurav भाई हम आपकी सीरीज़ देख रहे हैं, हमारे लिए वैल्यूएबल है, तो मुझे भी अच्छा लगेगा कि हाँ किसी के तो काम आ रहा हूँ मैं इस ज़िंदगी में। तो दोस्तों यहाँ पे अपना E C two instance create हो चुका है और चलिए देख लेते हैं, यहाँ पे आते हैं एंड इसको रिफ़्रेश करता हूँ मैं एंड अभी जो नया इंस्टेंस क्रिएट हुआ है वो नया इंस्टेंस का आईपी है ये। चलिए तो इस आईपी को अपन एक्सेस कर लेते हैं एंड टेम्प डायरेक्टरी के अंदर चल के देखते हैं कि टोटल कितनी फाइल्स बनी हुई है, राइट। अपने हिसाब से दो फाइल बननी चाहिए, readme dot M D और दूसरी कौन सी, तो आप देखिए यहाँ पे एक तो readme dot M D, ये आपकी फाइल का कंटेंट यहाँ पे आपको दिख रहा है, एंड दूसरी फाइल देखिए आप content dot M D, and इस फाइल के अंदर आप देखिए this is test content जो अपन ने यहाँ पे डाला था, राइट। इतना समझ में आ गया। अब एक चीज़ जो मैं आप पे छोड़ रहा हूँ और आपको कमेंट में रिप्लाई करना है, लाइक मैंने आपको यहाँ पे एक फ़ाइल कॉपी करके बताई है, क्या अपन एक फ़ोल्डर भी कॉपी कर सकते हैं? अगर कर सकते हैं तो कैसे कर सकते हैं, इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। बहुत ही इजी चीज़ है, ऐसा कुछ भी कोई बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है, बिलीव मी। बस आप मुझे कमेंट करके बताओ, और अगर आपको नहीं आ रहा समझ में तो मुझे बताना, या फिर लर्निंग ओशियन के जो ब्लॉग्स हैं मैं वहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर डाल दूंगा, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय। बाय बाय बोल दिया मैंने, बट अपन terraform डिस्ट्रॉय कमांड चला देते हैं जिससे नेक्स्ट वीडियो से अपनी फ्रेश शुरुआत होगी। राइट, तो ये terraform डिस्ट्रॉय हो जाएगा दोस्तों। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।